साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्प्लूसिव खबरें फिल्म इंडस्ट्री को बहुत बड़ा जटका लगा है अचानक इंडस्टी में कोराम मझ गया मुंबई से लिकर नाकपूर तक हाहकार मझ गया क्योंकि बेहत कम उम्र मेंहीं बड़ा एक्टर दुनिया चोड़ कर चला गया बड़ा स्टार दुनिया छोड़कर चला गया हालात ये थे कि करीबियों को यकीन नहीं हो रहा था कि ऐसा भी कुछ हो गया और यहीं नहीं मुंबई और नाकपुर में कुछ गफलत तक हो गई जिसके बाद हालात और जादा बिगड़ गए क्योंकि नाम बंटी का आ रहा था बंटी के जाने की हमेशा के लिए दुनिया छोड़ देने की बात हो रही थी तो कैसे बंटी की सांस है थम गई सब कुछ आपको बताते हैं आप इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके अपनी कंडोलेंस जरूर दें फिल्म इंडस्ट्री को कुछ न कुछ नुकसान लगातार हो रहा है पहले लता मंगेशकर की हालत खराब हुई तो फिर सुनिल ग्रोवर को अस्पताल पहुचाना पड़ा तो वहीं इससे पहले पिछले साल तो कई दिगजों ने दुनिया ही छोड़ दी थी इस पर यकीन करपाना बेहत मुश्किल हो रहा था अभी दर इस बीच बंटी की खबर ने सभी को हैरान कर दिया परिशान कर दिया क्योंकि अचानक बंटी सिंग इस दुनिया को छोड़ कर चले गए और यही नहीं पहले तो बंटी की खबर जैसे ही आई वैसे ही गफलत भी फैल गई मुंबई से लेकर नाकपुर तक हाकार मचा तो कैसे मामला सिलसिलिवार तरीके से आगे बढ़ा हूँ आपको बताते है तो फिल्म अभी ने था और गायक बंटी सिंग का राची के अस्पताल में निधन हो गया बंटी सिंग करीब चार दिन से अस्पताल में भरती थे उनका इलाज चल रहा था और फिर उन्हें अचानक वेंटी लेटर पर शिप्ट किया गया लेकिन सुबह सुबह उनकी तबियत बिगडी और फिर अचानक सांस लेने में भी दिक्कत हुई और अचानक ही बंटी की सांसे थम गई और ओ दुनिया से चले गए चल बसे जिसके बाद कोराम मच गया अचानक खबर फैल गई कि बंटी सिंग ने दुनिया चोड़ दी बंटी सिंग के चाहने वाले और करीबियों को रोरो कर बुरा हाल हो गया अब ये खबर जब मुंबई मायनगरी पहुँची तो वहां अलग ही कोराम मच गया क्योंकि वहां कुछ और ही मामला सामने आ रहा था क्योंकि वहां जो खबर आई थी वहां जो खबर पहुँची थी वो ये थी कि सेक्रट गेम्स के बंटी यानि की जतिन सरना चले गई है जी यहां मुंबई में आग की तरह खबर फैल गई कि नमजोदीन सिद्दगी के बंटी यानि की जतिन सरना चल बसे है तो फिर तो हंगामा मच गया बवाल हो गया तुरंधी बंटी यानि की जतिन के घर लोगों का पहुचना शुरू हो गया अब हालात ये थे कि बंटी भी घर पर नहीं थे उनकी खबर भी नहीं मिल पा रही थी क्योंकि वो फिल्म की शूटिंग पर के थे जी हाँ उनका फॉन पिक नहीं हो रहा था कि कुछ देर बाद मामले का खुलासा हो गया मुंबई के बंटी यानि की जतिन सरना बिल्कुल ठीक पाए गए उनके नाम की वज़े से घबलत हो गई थी जिस वज़े से लोगों ने उनके नाम का आभास कर लिया लेकिन वो पूरी तरह से ठीक थे लेकिन असल बंटी नाकपुरी फिल्म इंडस्टी के थे जिनका राची में नितन हुआ था नाकपुरी बंटी सिंग भी खासे पापुलर थे उनकी सफलता का अंदाजा इस बात से लगा जा सकता है कि उन्होंने चार हजार से ज़्यादा एल्बम दिये थे कई फिल्मों में भी काम किया था और लगातार काम करी रहे थे करीब 20 साल से बंटी सिंग इंडस्टी में थे लेकिन उनका काम लगातार आगे बढ़ रहा था मगर अब उनकी जिन्दगी उनका काम सब कुछ थम गया क्योंकि अचानक उनकी सांस हैं थम गई अब नाकपुर फिल्म इंडस्टी में खासा शोक है लोग परिशान हैं उनके चाहने वाले दुखी हैं जोकि बंटी जैसा करीबी आदमी दिलदार आदमी चला गया वहां लोगों को ये बात परिशान कर रही है और पूरी इंडस्टी ने दो दिन जिया दो दिन के लिए पूरी तरह से काम बंद कर दिया गया है बंटी सिंग की याद में पूरी इंडस्टी दो दिन किसी भी तरह काम नहीं करेगी जिसकी बात से अंदाजा लगा जा सकता है कि बंटी सिंग का कद नाकपूरी इंडस्टी में कितना बड़ा था कितने बड़े कद के कितने बड़े स्टार वो थे तो फिल्म जगत के वाकई हालात खराब हैं कहीं भी कुछ भी हो रहा लेकिन एक साथ दो बंटी की खबर ने पहले परिशान कर दिया मगर मुंबई वाले बंटी यानि की जतिन सरना ठीक हैं लेकिन नाकपुरी वाले बंटी दुनिया छोड़कर चले गए हैं अपनों को करीबियों को छोड़कर चले गए हैं जिससे उनके चाहने वाले उनके करीबी लोग रो रो कर परिशान है उनका बुरा हाल है तो आप भी इस वीडियो को शियर करें और बंटी सिंग को लेकर अपनी शद्धान जली ज़रूर दे तो जो कोमेडियन खुद सब को हसाता है दूसरों का दिल खुशी से भड़ देता है उसका खुद का दिल जलनी हुए जा रहा था और उसने अपने दिल की परवाना करते हुए लगातार काम करना ज़्यादा ज़रूरी समझा फैंस का मनोरंजन करना ज्यादा जरूरी समझा हम बात कर रहे हैं कॉमेडियर और एक्टर सुनील ग्रोवर की जो कि फिलहाल मुंबई के एश्यल हार्ट इंस्टिट्यूट में भरती है और अपने हार्ट की सर्जरी करवा रहे है सुत्रों की माने तो सुनील ग्रोवर को पिछले दो महिने से हार्ट से रिलेटेड कई समस्त्या महसूस हो रही थी ना तो वो ठीक से सो पा रहे थे और ना ही खा रहे थे मगर फिर भी सुनील ग्रोवर ने अपनी गिर्ती सेहत पर ध्यान नहीं दिया और लगातार शूटिंग करते रहे हाल ही में जब वो एक वेब सेरीज की शूटिंग के सिल्सिले में शिमला पहुचे तो वहाँ ठंड की वज़े से उन्हें हार्ट में ज्यादा परिशानी होने लगी और उन्हें काफी दर्द भी महसूस हुआ तो सुनील ग्रोवर मुंबई लोटाए और उन्होंने यहां आकर हार्ट स्पेशलिस्ट से कंसल्ट किया जहां सुनील ग्रोवर के हार्ट में कई ब्लॉकेज पाए गए जिसके बाद डॉक्टर्स की सलापर सुनील की तुरंत इमर्जेंसी में हार्ट सर्जरी करनी बड़ी डॉक्टर्स की माने तो अगर सुनील ग्रोवर शिमला की ठंड में दो दिन और रुकते तो यकीनन उन्हें हार्ट अटैक आ जाता जिनके बाद उनके इस्तिती बेहल जादा भिगर जाती क्योंकि उनके हार्ट में कई गंभीर ब्लॉकेज है जिसे सभालना शायद फिर हमारे हाथ में ना होता वही सुनील ग्रोवर के करीवियों की माने तो सुनील ग्रोवर को शिमला के बाद पुड़े शूटिंग के लिए जाना था और वहाँ पर बच्ची हुई वैब सिरीज के कुछ सीन शूट करने थे मगर इससे पहले ही उनके हाथ में ब्लॉकेज की रिपोर्ट सामने आ गई जो की काफी डेंजर लेवल पर थी इसलिए सुनील को तुरंद मुंबई के अस्पताल में भरती करवाया गया अब सुनील ग्रोवर की सर्जरी की खबर सबसे पहले सीमी ग्रैवान ले ट्वीट करते हुए दी सीमी ने अपने ट्वीक में लिखा मैं शौक्ड हूँ कि सुनील ग्रोवर की हार्ट की सर्जरी हुई है वो अपने दिल की कीमत पर हमारे दिल को हसी और खुशियों से भड़ता रहा मैं उनकी फास्ट रिकवरी की प्रेयर करती हूँ इसी के साथ सीमी ने अपनी पोस्ट में टूटे हुए दिल वाली इमोजी का यूज किया इसी तरह कई और सेलेप्स ने भी सुनील के शीगर स्वस्त होने की काम ना की है यहां आपको बता दे कि सुनील ग्रोवर को कपिल शर्मा शो की गुथी के रूप में सबसे ज़्यादा पहचान मिली है हाला कि सुनील ग्रोवर जिसमें फिल्म और वेब सीरीज में नज़र आए हर जगे उनके काम की काफी तारीफ होती है उनकी एक्टिंग को लोग बहुत पसंद करते है वही दूसरी खबर बॉलिवुड के अभी नेता अमिताब को लेकर है जिनका दो फरवरी को सुभे साड़े चार बजे निधन हो गया एक्टर अमिताब दयाल का निधन हार्ट अटेक की वजह से होना बताया जा रहा है अमिताब 61 साल के थे उन्होंने कई हिट फिल्मों में काम किया है एक्टर अमिताब दयाल अमिताब बच्चन जौन अबराहिम के साथ विरुद्ध फिल्म में नजर आ चुके हैं वहीं ओमपुरी के साथ कगार में उनके काम की काफी सा रहाना हुई थी अमिताब दयाल के निधन के जानकारी उनकी पत्नी मिर्नालिनी पाटिल ने दी है उन्होंने बताया कि आज सुभे साड़े चार बजे उनका निधन हो गया अमिताब को 17 जनवरी को दिल का दोरा पड़ा था जिसके बाद उन्हें मुंबई के नानवटी अस्पताल में भट्ती करवाया गया अस्पताल में जाच के दोरान पाया गया कि अमिताब कोरोना पोजिटिव है इलाज के बाद कोरोना से तो वो उबर गए लेकिन एक बार फिर से उन्हें हार्ट अटेक आया और उसके बाद उन्हें बचाया नहीं जा सका यहां आपको बता दे कि अमिताब दयान ने हाल ही में अपने इंस्टेग्राम पर अस्पताल से ही बनाया गया अपना वीडियो चार दिन पहले ही पोस्ट किया था उनका ये वीडियो बेहत इमोशनल है वीडियो में वो अस्पताल के बैड पर लेटे हुए है और वीडियो में कह रहे हैं कि नमस्कार दोस्तों आज आठवा दिन है कोविट से लड़ाई करते करते लड़ाई करना कभी मत छोड़िये कोई आत्मरक्षा के लिए लड़ता है कोई आत्मसम्मान के लिए लड़ता है अब हम कोविट से लड़ रहे हैं आत्मिरक्षा के लिए हमेज जिन्दगी जीनी है इसलिए कभी हार मत मानिये जैसे मैं नहीं मान रहा मैं आप लोगों से रोज मिलूंगा जैहिन अब ये वीडियो बता रहा है कि अमिताब दयाल अपनी जिन्दगी जीना चाहते थे लेकिन कोविट ने उन्हें ये मौका नहीं दिया रंगदारी और धुआ फिल्म के अभिनेता अमिताब की शादी मराथी डाइरेक्टर मिर्नाली नी पार्टिन से हुई थी लेकिन शादी की नो साल बाद ही दोनों में तलाक हो गया अमिताब अपने पीछे एक बेटा शिवम और बेटी अमरता को छोड़ कर गए है तो अमिताब दयाल के निधन से जहां पर बॉलिवुड में दुख पस रहा है वही कॉमेडियन सुनील ग्रोवर के शीगर स्वस्त होने की कामना की जा रही है तो आज बॉलिवुड से इन दोनों ही खबरों ने सब का दिल दोड़ दिया